Tushar Kapoor लगभग 5 साल के बाद बॉलीवुड में फिर से एंट्री कर रहे हैं अपनी नई मूवी maarrich के जरिए, जिसमें उनके अलावा देखने को मिल रहे हैं नसीरुद्दीन शाह, राहुल देव, किरण कुमार और अनीता हसनंदानी जैसे कलाकार। मूवी कैसी रही आज की वीडियो में करेंगे इस बारे में बातें। तो hello friends, welcome back to my YouTube channel Filmy Ali. मैं हूं आपका दोस्त one and only Naushad Ali. Maarrich की कहानी की अगर बात करें तो कहानी है एसीपी राजीव दीक्षित की, जो अपने पिता की तरह केस को सोल्व करने से ज्यादा क्लोज करने में यकीन रखते हैं। शहर के अंदर दो लड़कियों का मर्डर हो चुका है और यहाँ पर भी राजीव दीक्षित अपनी आदत के अनुसार इस केस को सॉल्व करने के बजाय क्लोज कर देते हैं, जिसका नतीजा ये होता है कि एक बेगुनाह को सजा मिल जाती है और जो मेन कातिल होता है वो आजाद घूम रहा होता है। इसके बाद वो मेन कातिल राजीव दीक्षित की पत्नी सुस्मिता दीक्षित का कत्ल करना चाहता है, उनको फॉलो करने लगता है। आखिर ये मेन कातिल है कौन, क्यों इसने उन दो लड़कियों को मारा, क्यों ये सुस्मिता दीक्षित को मारना चाहता है और इसका मोटिव क्या है, क्यों ये सारे मर्डर्स कर रहा है। अगर आपको भी ये सब जानना है तो उसके लिए आपको ये मूवी देखनी होगी, जो आपको नजदीकी सिनेमाघरों में देखने को मिल जाएगी। पर मूवी के अंदर क्या है खास या क्या है बकवास, अगर ये जानना है उसके लिए बस ये वीडियो देखिए शुरू से लेकर एंड तक बिना स्किप किए हुए। तो बात करें मूवी कहानी की, मूवी की कहानी अच्छी जरूर थी, पर इसको प्रेजेंट करने का जो तरीका था, स्टोरी को दिखाने का हमको जो तरीका था, वो बहुत ही बचकाना मुझको लगा। मूवी के कई सारे ऐसे सीन हैं जो बस एक के बाद एक आते जा रहे हैं, कहीं से भी कोई सीन उठाया और कहीं पर भी जोड़ दिया, जिनका कोई भी मतलब आपको महसूस नहीं होगा। अब आप खुद सोचिए कि ये फिल्म जो है वो क्या दिखाना चाहती है और कितना ये अपनी ऑडियंस के साथ तालमेल बिठा पाई है। स्क्रीन प्ले की बात अगर करें तो मूवी की लेंथ है 1 घंटा 45 मिनट के आसपास और इस लेंथ के हिसाब से स्क्रीन प्ले काफी टाइट और काफी फास्ट है, पर इंगेजिंग कहीं से भी नहीं लगता। मूवी के अंदर मर्डर हो रहा है, कोई तहकीकात कर रहा है, कोई खुद को बचाने की कोशिश कर रहा है, पर ऑडियंस के साथ जो एक तालमेल बनना चाहिए वो तालमेल नहीं बन पा रहा है। जो एक कनेक्शन फील होना चाहिए वो कहीं से भी कनेक्शन फील नहीं होता। दोनों हाफ का स्क्रीन प्ले कुछ ऐसा ही हमको देखने में आता है। एक्टिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो tussharkapoor के पास सबसे ज्यादा स्क्रीन टाइम दिया गया है, क्योंकि वो मूवी के प्रोड्यूसर भी हैं, तो स्क्रीन टाइम उन्हीं के पास सबसे ज्यादा है। पर उनकी एक्टिंग परफॉर्मेंस कैसी है ये हर कोई जानता है। 5 साल के बाद उन्होंने बॉलीवुड में एंट्री की है, पर एक्टिंग परफॉर्मेंस में कोई भी सुधार देखने को नहीं मिल रहा है। एक इन्वेस्टिगेशन पुलिस ऑफिसर का रोल जो होना चाहिए, वहां पर उनकी जो डायलॉग डिलीवरी होनी चाहिए, जो एक्सप्रेशन होने चाहिए, वो इनके एक्सप्रेशन के साथ पूरी तरह से मिसमैच नजर आ रहे थे। कहीं से भी बॉडी लैंग्वेज से वो लग नहीं रहे थे कि ये इन्वेस्टिगेशन पुलिस ऑफिसर है। इनके अलावा मूवी के अंदर और भी दिग्गज कलाकार थे, नसीरुद्दीन शाह, किरण कुमार और राहुल देव जैसे कलाकार, पर इनके पास स्क्रीन टाइम ही नहीं था। मूवी की सिनेमेटोग्राफी की बात करें तो सिनेमेटोग्राफी मुझको ठीक ठाक लगी, मतलब कुछ एक सीन्स अच्छे से कैप्चर किए गए हैं, कुछ एक चेज सीक्वेंसेस हैं जो देखते ही बनता है और लगता है कि हाँ आप एक सस्पेंस थ्रिलर मूवी देख रही हैं, पर कुछ एक सीन्स ऐसे हैं जो लगता है बिल्कुल ठंडे दिमाग से शूट किए गए हैं, आए शूट किया, पैकअप किया और निकल लिए। बैकग्राउंड स्कोर की बात करें तो बैकग्राउंड स्कोर मूवी का मुझको अच्छा लगा, जो टेंशन वाला माहौल भी क्रिएट करता है और थ्रिलिंग मोमेंट को भी काफी अच्छे से कैरी करता है। ओवरऑल अगर मैं इस मूवी की बात करूं तो कहानी इसकी अच्छी थी। अगर कहानी पर अच्छे से ध्यान दिया जाता, स्क्रीन प्ले को थोड़ा और इंगेजिंग किया जाता तो ये एक अच्छी खासी सस्पेंस थ्रिलर मूवी बन सकती थी, पर इसकी एक्टिंग परफॉर्मेंस ने सारा का सारा गुड़ गोबर करके रख दिया।
रेटिंग की बात करो तो मैं दूंगा इस मूवी को 1.5 आउट ऑफ 5 की रेटिंग। अब आप खुद डिसाइड कीजिए कि आप ये मूवी थिएटर्स में देखना पसंद करेंगे या फिर इसका OTT पर आने का इंतजार करेंगे। और अगर पहले ही देख चुके हैं तो मुझको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि मूवी आपको कैसी लगी। खैर आज की वीडियो में इतना। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो उसको प्लीज लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर हिट कर दे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचती रहे। और अगर ये वीडियो आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो वहां पर भी लाइक, शेयर और फॉलो जरूर करना ताकि जब भी फेसबुक पर कोई वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो अभी चलता हूं, मिलूंगा फिर किसी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, दुआ में याद रखना।